अजब गजब सीधी माँ अजब गजब कॉलेज, न भवन के पता, न मास्टरन के पता, न जगह के पता। चार शटर वाली दुकानन में चल रही है नर्सिंग कॉलेज। विंध्य क्षेत्र के यह पहल bagheli news चैनल में हम कनिष्क तिवारी अपना पंचन का सभी जनन का प्रणाम करी थे और शुरुआत करी थी बेहद बड़ी खबर की जो हम अपना बजट बता दी। सीधी मां 3 वर्षीय जीएनएम पाठ्यक्रम और 4 वर्षीय बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम के मान्यता ले वाले सीधी कॉलेज ऑफ नर्सिंग कुसमी के पास कॉलेज भवन के अतः पता नहीं आए। कॉलेज संचालक द्वारा निर्धारित स्थल से 75 किलोमीटर दूर जिला मुख्यालय में सिटी ऑफिस खोल के छात्रन का प्रवेश दिन जा रहा है। कॉलेज में प्रवेश लेने के बाद छात्र अध्ययन कहाँ करी और एकर कौनो ठिकाना नहीं है। शासन के नियमानुसार वैसा था बिना निर्धारित मापदंड के भवन के कॉलेज का मान्यता नहीं दी जाना चाहिए, लेकिन सीधी कॉलेज ऑफ नर्सिंग का मान्यता मिल गए और प्रवेश शुरू कर दीनगा। शासकीय रिकॉर्ड में कॉलेज के जो पता दीनगा है वह मात्र 4 कमरन के निर्माणाधीन दुकान है, जबकि निर्धारित गाइडलाइन के अनुसार नर्सिंग पाठ्यक्रम के संचालन खातिर करीब 25,000 वर्ग फीट के सर्वसुविधा युक्त भवन हो चाहिए। ऐसा वहां सीधी नर्सिंग कॉलेज ऑफ नर्सिंग के जीएनएम पाठ्यक्रम तथा बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम का लेके दीन गए मान्यता पर कई एक तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। जिला के आदिवासी विकासखंड कुसमी में Madhya Pradesh nurses registration council Bhopal द्वारा 2020-21 खातिर सीधी कॉलेज ऑफ नर्सिंग कुसमी का नर्सिंग पाठ्यक्रम संचालन हेतु मान्यता प्रदान की गई, लेकिन नर्सिंग पाठ्यक्रम के मान्यता हेतु जो मापदंड निर्धारित किए गए वो मापदंडन पर कॉलेज खरा नहीं उतर रहा है। जे के मान्यता का लेके कई एक सवाल खड़े हो रहे हैं। और कॉलेज के दूरी जो है नर्सिंग अधिनियम 2018 के अनुसार प्रशिक्षण स्थल यानी निर्धारित 100 बेड के अस्पताल से 50 किलोमीटर परिधि के अंदर हो चाहिए, लेकिन जिला के आदिवासी विकासखंड कुसमी के 50 किलोमीटर के परिधि में कौनो शासकीय और निजी अस्पताल संचालित नहीं है। कुसमी में संचालित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में 30 बेड है। जिले में केवल जिला अस्पताल है जो 100 बेड से अधिक संचालित हो रहा है, जो कुसमी मुख्यालय से करीब 75 किलोमीटर दूर है। अपना बजट बता दी कि सीधी कॉलेज ऑफ नर्सिंग कुसमी का आदिवासी विकासखंड कुसमी में नर्सिंग कॉलेज संचालन के मान्यता प्रदान की गई, लेकिन कॉलेज संचालक द्वारा शासकीय रिकॉर्ड में दीन गए निर्धारित पता पर ना तक कॉलेज के संचालन होने लगा है और न कार्यालय के निर्धारित स्थल पर महज कॉलेज के एक बोर्ड रखा है, जबकि कॉलेज संचालक द्वारा छात्रन का 3 वर्ष जीएनएम पाठ्यक्रम और 4 वर्षीय बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम में धड़ाधड़ प्रवेश दीन जा रहा है।
छात्रन का प्रवेश दे खातिर कॉलेज के निर्धारित स्थल से 75 किलोमीटर दूर जिला मुख्यालय में कन्या महाविद्यालय के सामने एक निजी भवन में सिटी ऑफिस के संचालन किया जा रहा है। और सोची समझी ये पूरे बात का कि सीधी मां गरीब जो ट्राइबल बेल्ट है, जहां एक कहा जाए उपेक्षित लोग हैं, जिनके लगे उतना पैसा नहीं है, बाप महतारी को लगे उतनी पूंजी नहीं है कि लड़का बच्चन के साथ यदि कौनो में के गड़बड़ी भय, धोखाधड़ी भय, तो उसे वो वास्तव में उबर पावे। किंतु हालात यह कि यह सीधी कॉलेज ऑफ नर्सिंग जो यह है, यह बेहद कहा जाए अबे शंका में है कि यह आखिर आए का, यह कॉलेज आए या एक फर्जीवाड़ा आए एकर अबे। हालांकि अबे यह पूरे मामला में हमरे द्वारा एमा सीधी कलेक्टर नवागत कलेक्टर मुजीबुर रहमान खान से बात करने के प्रयास किया, किंतु उनकर व्यस्तता के चलते उनसे बात नहीं हो पाई। किंतु सबसे बड़ी बात यह समझ ली कि यह पूरे मामला में यह कॉलेज जो है नियम कानूनन के धज्जी उड़ाए के मान्यता दी गई और यह मान्यता के बाद सीधे तौर पर समझी कि वो जो है गरीब लड़का बच्चन से छल कपट हो रहा है, 65-65 हजार रुपया उगाही हो रही है। किंतु सोची कि आखिर ये लड़का जब एडमिशन ले ले ही तो पढ़ी ही कहाँ, ना कॉलेज के पता, ना बिल्डिंग के पता, ना कौनो लैब के पता, तो आखिर ई कौ में नर्स बनी, ई कौ में डॉक्टर बनी, ई कौ में मतलब इनकर जो है तरीका का हुई, तो सब बिल्कुल अबे सवालन के घेरे में है। और सीधे तौर पर एमा प्रशासन का ए और ध्यान जरूर दे चाहिए, कहे कि यह पूरे नस्ल का बर्बाद कर दी और यह सीधे तौर पर समझी कि गलत लोगन का जब प्रवेश, मतलब गलत तरीके से लोगन का प्रवेश दी और जब पढ़ाई लिखाई हो गई न करी तो आखिर कौ में छात्र यहाँ से निकल के तैयार हो के बाहर निकल ही। यह सब एक बेहद बड़ा जो है मामला है जो देखे लायक है। और एका पूरा यदि प्रशासन जल्द से जल्द नहीं देखत गया है तो यह एक बड़े मामला में तब्दील हो सकता है। तो अपन बहुत ख्याल रखब, अपने परिवार के बहुत ख्याल रखब। धन्यवाद, प्रणाम।